मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी साथियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जब से बीएड बनाम बीटीसी का आदेश आया है, मैंने किसी भी प्रकार से कोई वीडियो अपलोड नहीं करी इससे संबंधित। पता है क्यों? क्योंकि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश पे किसी प्रकार का टीका टिप्पणी नहीं करना चाहता था। और दूसरी चीज़ ये कि इस उनहत्तर हज़ार की लड़ाई में बीएड और बीटीसी दोनों ने साथ मिल करके उत्तर कुंजी प्रकरण को लड़ा था, तो कहीं ना कहीं एक पक्ष में बोलना दूसरे साथियों के लिए आहत भरा था। और आज भी इको गार्डन की धरती पे बैठ करके बीएड और बीटीसी दोनों साथ में अपनी नौकरी के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। लेकिन कल या परसों से देखा जाए तो कंटिन्यू सोशल मीडिया पे तमाम यूट्यूब चैनल है और अच्छे एजुकेशनल यूट्यूब चैनल हैं, बड़े-बड़े सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा हैं। उनका ये कहना है कि सीधा एक तरफा व्यवहार की नहीं होना चाहिए था ऐसा। तो मैं आप सभी को बता दूं कि ये माननीय सर्वोच्च न्यायालय का लड़ाई है। आपके यूट्यूब पे इस तरीके से बहसबाजी करने से चीज़ें पलट नहीं जाएंगी। मेरी बातें ज़रूर कड़वी लगेंगी लोगों को, थोड़ा सा आहत भी होगा कि मैं आज सिर्फ एक तरफा व्यवहार करके बोल रहा हूँ। लेकिन आप सभी को बता दें कि एक क्राइटेरिया था बीटीसी के लिए, मात्र और मात्र सिर्फ पीआरटी ही थी, यानी प्राथमिक में ही मौका मिलता था। और बीएड एक ऐसी डिग्री थी जिसमें आपको टीजीटी, पीजीटी और तमाम जगहों पे मौका मिलता था आवेदन करने का। तो अगर बीटीसी के लिए ही आदेश आ गया तो कौन सा धरती पलट गया, कौन सी दिक्कतें आ गई? नहीं, मुझे तो नहीं लगता कोई दिक्कतें आ गई। लेकिन फिर भी लोगों को दिक्कतें हैं। यूट्यूब चैनल में तमाम साथियों को दिक्कत है, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स, बड़े-बड़े चैनल्स हैं जिन्होंने सीधा एक तरफी बातें करी, बीटीसी का जिक्र तक नहीं किया। क्यों भाई, बीटीसी का जिक्र क्यों ना किया जाए? क्या बीटीसी करके लोगों ने गलती करी है? हमारे भाइयों ने गलती की है? मैं स्वयं बीटीसी हूँ और बीएड भी चल रहा है, दोनों कर रहे हैं स्थितियाँ परिस्थितियाँ देखते हुए। तो इसका क्या मतलब है कि सिर्फ एक पक्ष में बोला जाए? मेरे घर में बहनें बीएड है, भाई हैं बड़े वो बीएड हैं, ठीक है, लेकिन इस तरीके की स्थितियाँ नहीं है जिस तरीके से सोशल मीडिया पे बनाई जा रही है। तो इस तरीके की चीज़ें अगर लाई जाएंगी ना तो कहीं ना कहीं कि एक खंडन होगा, फिर अभ्यर्थन नहीं, सिर्फ लड़ाई चल रही है कुल मिला जुला के। बाकी जो चीज़ें हुई हैं वो लॉ और रूल के अकॉर्डिंग हुई हैं, और जिन्हें दिक्कतें अगर लग रही हैं कि नहीं एक तरफा फैसला है, तो मैं चैलेंज करता हूं, मैं कहता भी हूं कि जाइए माननीय सर्वोच्च न्यायालय में फिर से आप रिव्यू पिटीशन दाखिल करिए और फिर से लड़ाई लड़िए, रीओपन करा लीजिए। अगर आपको लगता है कि गलत है फिर से सुनवाई करा लीजिए, चीज़ें फिर से क्लियर करा लीजिए। कौन पीछे हटा है? बीटीसी कभी पीछे हटा या बीएड कभी पीछे हटा? दोनों ने अपनी बात रखी थी माननीय सर्वोच्च न्यायालय, और दिग्गज दिग्गज वकीलों के साथ, दिग्गज दिग्गज पैनल के साथ खड़े थे। इसके बाद माननीय न्यायाधीश महोदय को जो सही लगा, जो बेहतर लगा, उसके हिसाब से उन्होंने जारी की सारी चीज़ें। इसके बाद आप कल से देखे होंगे कि बीएड को लेकर के जितने भी सीटेट वगैरह है, सबने अपने मार्कशीट को भी फिर से जो है उसको कैंसिल करना शुरू कर दिया। आप उनसे लड़ने जाएंगे, आप उनसे जा कर के लड़िए। आप घर में बीटीसी वालों और बच्चों में आपस में क्यों ये द्वंद्व फैला रहे हैं, हम उनसे कहना चाह रहे हैं, उस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लोगों से कहना चाह रहे हैं जो इस प्रकार का द्वंद्व पैदा कर रहे हैं, एक लड़ाई लड़वा रहे हैं। ये लड़ाई मानी सरकार की थी, सरकार के रूल रूल और रेगुलेशन से थी, लेकिन यहाँ पे सिर्फ अपना उल्लू सीधा करने के लिए, अपना कोचिंग संस्था और अपनी चीज़ें चलाने के लिए एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जा रहा है ना कि भाई भाई का नहीं होगा। ये हालात बना दिए गए हैं इस समय ना। अगर दो मित्र, एक बीएड एक बीटीसी थी, दोनों साथ में बैठना बंद कर दिए, जो चौराहे पे बैठ के चाय पिया करते थे। ये हालात कर दिया है सोशल मीडिया के बड़े बड़े यूट्यूबर और बड़े बड़े प्लेटफॉर्म वालों ने। तो प्लीज़ मैं इतना कहूँगा, अगर इस प्रकार की चीज़ें आ रही हैं तो प्लीज़ अपने भाईचारे को बंद कर, अपने भाईचारे को मेंटेन रखिए। वो आपको आपके गलत समय में आपके साथ नहीं खड़े होंगे, क्योंकि उनका काम है भड़काना, वो भड़का के चले जाएंगे, क्योंकि उनकी दुकान बंद हो गई, क्योंकि आपसे उनकी दुकान चलती थी। अब तो बीटीसी वालों ने एक मुहिम निकाल ली कि हम अनफॉलो कर देंगे, और आज सुबह से लेकर के कंटिन्यू जितने भी इस तरीके के यूट्यूब चैनल्स हैं सबको अनफॉलो करना शुरू कर दिया है। तो प्लीज़ अपने भाईचारों को मेंटेन रखिए। ये जो भी लड़ाइयाँ थी वो साथ में लड़ी गई थी, क्राइटेरिया अलग भले था, अब भी कोई दिक्कतें नहीं, मुझे तो लगता है बेहतर है बीटीसी अपना एक से लेकर के पाँच तक प्रयास करे, बीएड ऊपर टीजीटी पीजीटी और जगहों पे देखें उनका हायर डिग्री है तो वो आगे देखते रहें, क्या दिक्कत है इसमें। बीटीसी को तो एक ही मौका था, मुझे तो नहीं लगता किसी को दिक्कत होनी चाहिए अगर वह एक सच में एक अभ्यर्थी है, बेहतर तरीके से चीज़ें सोच रखता है तो। बाकी जो भी दिक्कतें हैं, जिसको भी जो कहना है कह सकता है, कमेंट बॉक्स ऑन है। मुझे पता है मेरे इस वीडियो के बाद बहुत सारी टिप्पणियां मुझ पे भी की जाएंगी, लेकिन मैं इतना कहूँगा कि अगर आप टिप्पणियां कह रहे हैं तो इतना सोच के करिएगा, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में टीम RISHABH MISHRA ने कभी भी बीएड के लिए अलग याची लिस्ट और बीटीसी के लिए अलग याची लिस्ट नहीं बनाई थी। कभी किसी ने ये नहीं पूछा था आप बीएड किए हैं कि बीटीसी किए हैं, सबको सिर्फ ये पूछा गया था आपका नाम क्या है, आप अपना नंबर बताइए बस। इसके बाद हमने कभी बीएड बीटीसी का जिक्र नहीं किया। अगर किया होता तो महज तो फिर ये होता कि हाँ चलिए केवल बीटीसी को याची बनाते हैं, जबकि पैनल में लड़ने वाले साथी में हम बीटीसी किए थे, ऋषभ भाई बीटीसी के थे, राम बीटीसी के थे, विकास बीटीसी के थे, रोहित भाई का बीटीसी था, प्रसून भाई का बीटीसी, लगभग लगभग साथी सारे सारे साथी जो है बीटीसी किए हुए थे। लेकिन किसी ने कभी भी ये जिक्र नहीं किया कि हम बीएड को साथ नहीं लेके चलेंगे, सबको साथ लेकर के लड़े थे हम लोग। और आज भी इको गार्डन की धरती पे राम भाई की निगरानी में पूरी तरीके से बीएड और बीटीसी एकजुट होकर के बैठा, उसमें शिक्षा मित्र बंधु भी बैठ गए, उनको भी मैं नहीं बोल सकता, वो भी साथ दिए हैं इस लड़ाई में। तो बस इन सोशल मीडिया पे जो बहकावे में जो चीज़ों को भड़का रहे हैं उनसे बचिए। और जिस प्रकार से बीएड बीटीसी आप सभी एक साथ बैठ करके कभी बातें होती थी ना, वो स्थितियाँ नहीं रह गई इस समय, क्योंकि इतना ज़्यादा भड़काऊ माहौल बना दिया गया है इन बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म के चक्कर में, जिन्हें सिर्फ अपनी दुकानें चलानी है।
बाकी आपको जो सोचना आप सोच सकते हैं। मैं इस पर किसी भी प्रकार का और कोई टीका टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ, जिसकी जो इच्छा वो सोच सकता है। मिलते हैं कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।